नमस्कार, आज हम बनाएंगे पूरन पोली। वैसे तो पूरन पोली दाल को पकाकर भरकर बनाया जाता है, लेकिन आज हम एकदम अलग तरीके से पूरन पोली बनाएंगे। इसको बनाने के लिए आपको आटा गूँथने और दाल पकाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसको आप बिना आटा गूँथे आसानी से बना सकते हैं। तो चलिए हम शुरू करते हैं पूरन पोली बनाना। उसके लिए हमने यहाँ पर 1 cup भीगा हुआ चना का दाल लिया है। दाल को हमने 3 से 4 घंटे के लिए पानी में भिगो कर रखा था। सबसे पहले इसे हम पीसेंगे। पूरे दाल को हम जार में डालेंगे। इसी में हम 2 बड़े चम्मच गुड़ को डालेंगे। अब इसी में आधा कप पानी डालकर दाल को पीसेंगे। दाल गुड़ को पीसकर हमने इस तरह का बैटर बना लिया है। अब इसे हम इसी बर्तन में निकालेंगे। आप देख सकते हैं कितना पतला घोल बना है। इसमें दाल और गुड़ अच्छे से पीसकर एक हो गया है। अब इसमें हम 1 cup गेहूं का आटा डालेंगे। इसके बाद डालेंगे एक चौथाई छोटी चम्मच इलायची पाउडर, एक चौथाई छोटी चम्मच जायफल का पाउडर। अब सारे चीज़ों को मिलाकर पतला बैटर बनाएंगे। इसमें हमने नमक नहीं डाला है, आप चाहें तो नमक डाल सकते हैं। आटा मिलाने के बाद बैटर थोड़ा गाढ़ा हो गया है, तो इसमें हम पानी डालकर इसको पतला बनाएंगे। इसी में हम आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे। ज़रूरत के अनुसार इसमें हम थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर मिलाते जाएंगे। आप देख सकते हैं इस तरह का बैटर हमने बनाकर तैयार कर लिया है। पूरन पोली के लिए हमें ऐसा ही बैटर चाहिए। अब हम पूरन पोली बनाएंगे। चलते हैं हम गैस की तरफ। पैन में पहले हम थोड़ा सा तेल लगा देते हैं। गैस को हमने बहुत धीमा रखा है और पैन भी बहुत गर्म नहीं है, इसको हमने हल्का गर्म रखा है। अब इसमें हम 2 कलछी बैटर को डालेंगे। ज़्यादा इसे फैलाने की ज़रूरत नहीं है, बैटर अपने आप फैल जाएगा। बस पैन को हम इस तरह से हल्का से हिलाएंगे, इससे बैटर अपने आप फैल जाएगा। अब पैन के ऊपर ढक्कन लगाकर इसे हम 2 से 3 मिनट के लिए ढकेंगे, जिससे इसका कलर ऊपर से चेंज हो जाए। लगभग 2 मिनट के बाद अब इसको हम पलटेंगे। आप देख सकते हैं इसके ऊपर से कलर पूरी तरह से चेंज हो गया है। थोड़ा सा इसमें हम तेल लगाएंगे। अब गैस को हम मीडियम में करके इसे सेकेंगे। तेल लगाने के बाद अब इसे हम दूसरी तरफ पलटेंगे। अब इसको हम ढकेंगे नहीं, इसी तरह बिना ढके पराठे जैसा सेकेंगे। जिस तरह से हम पराठे को दाबते हुए सेकते हैं उसी तरह इसको भी सेकेंगे। ज़्यादा नहीं, 3 से 4 मिनट में ये सिक जाएगा। इसको सेकने में ज़्यादा समय नहीं लगता है।
आप देख सकते हैं पूरन पोली किस तरह से फूल रहा है। जब इसमें दोनों तरफ से अच्छे से चित्ती पड़ जाए तो समझिए ये सिक गया है। अगर आपके पास समय कम है तो आप इस तरह से पूरन पोली बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। लेकिन ध्यान रहे, अगर आप इस तरह से पूरन पोली बना रहे हैं तो पहले गैस को एकदम धीमा रखें और पैन हल्का गर्म रहने पर बैटर को डालें, क्योंकि अगर पैन ज़्यादा गर्म रहेगा तो पूरन पोली फुला फुला नहीं बनेगा। इसलिए पैन को हल्का गर्म रहने पर बैटर को डालें और फिर पूरन पोली को मीडियम आंच पर सेकें। अब ये सिक गया है, इसमें दोनों तरफ से चित्ती पड़ गई है, तो अब इसको हम प्लेट में निकालेंगे। ये पहला पूरन पोली तैयार है। इसी तरह से जो बचा हुआ बैटर है उसका भी पूरन पोली बनाएंगे। यह पूरन पोली बनाने के लिए आपको आटा गूँथने और दाल पकाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। 10 से 15 मिनट में आप इसे आसानी से घर पर बना सकते हैं। अब ये वाला भी दोनों तरफ से अच्छे से सिक गया है, इसको भी प्लेट में निकालेंगे। एक एक करके हमने पूरे बैटर का पूरन पोली बना लिया है। आप देख सकते हैं इस तरह से हमने बिना आटा गूँथे पूरन पोली बनाया है। बहुत ही बढ़िया मुलायम पूरन पोली बना है। आप देख सकते हैं हाथ से मोड़ने के बाद ये टूट नहीं रहा है। अब इसे हम तोड़कर दिखाते हैं कि अंदर से कैसा बना है। तोड़ने के बाद आप देख सकते हैं ये अंदर से एकदम पराठे जैसा लग रहा है। इसे आप दही, अचार, चटनी के साथ भी खा सकते हैं। बहुत ही आसान recipe है, आप इसे ज़रूर बनाइएगा। ये बिना झंझट के कम समय में जल्दी से बन जाता है और खाने में भी बहुत ही बढ़िया होता है।